तो गाइस माइक लगाने के टाइम पे ज़रा प्रॉब्लेम हो गया थोड़ा सा ट्रेड भार था तो आवास प्रॉपरली आये ने मैं हमेशे एक्चुली चेक करता हूं माइक प्रॉपरली चल रहा है कि ने एक वीडियो छोटा सा बना के उसके बाद ही मैं कंटिन्यू करता ह और यह गड़बड हो गया है तो उसको मैं डेसिमल उसका थोड़ा बढ़ा के मैं करता हूं कुछ जुगाड करता हूं अर चीज तो ऑफ गया है तो चीजब लोगों ने नोटीस से महीं दलहीं लीडा होगा है तो इस चीजब आपने उसमेल लुद्व बीज करते हैं था अपको का प्रोब्म होथा है तो उस चीज का आपने solution लाए, उसे तो काफी solution है market में, बट सबसे famous जो है, वो है Zana का top rack, टाइटल से तो आपने guess out किया होगा, मैंने top rack order किया है Zana का, जो की है aluminum plate के साथ, तो देखते, check out करते, ये आज ही आया है package, प्रोडक के related में last में आपको बताता हूँ कि कहां से आपको order करना चाहिए और कहां से करीदना चाहिए, अगर आप देख रहे हो purchase करने के लिए, पहले unboxing करते, फिर आगे का देखते, so package कुछ इस तरीके से आया है, काफी बड़ा है, बट हलका है थोड़ा, जादा बड़ा, य packaging एकदम अच्छा है, बट cardboard मतलब जो है न, एकदम नरम पड़ गया है, बारिश के वज़े से चाहिद से गिला बिला होके हो गया रहेगा, नरम, okay, so here is the top rack, यह है जाना के तरफ से कुछ लेटर, thank you for choosing जाना, एक कीचेन दिया है, जाना का, अच्छा है, टैग वाला कीचेन है, so market में आप अगर देखोगे, जो भी आपको प्रोड़क्ट चाहिए, रिलेटेट टू, traveling purpose, touring purpose का प्रोड़क्ट चाहिए, या फिर क्रैश गाड चाहिए, कुछ भी चाहिए, तो जाना का सबसे पह प्रोड़ा ओपन है, एक अच्छी चीज है, तो पहला यहापे मैं सेट अप कर लेता हूँ, जो भी का स्टैंड का यही है, एक खासियत है कि कहीं पे भी आप सेट अप कर सकते हो, properly, तो मैं आपको टॉप रेक दिखाता हूँ, कुछ इस तरीके से आया है पैकिंग होके, त जहां तक मैंने प्रिवियस वाला सब वीडियोस देखा था, उसमें आमें खुच से एसेंबल करना पड़ता था, टॉप रेक को, बट इसमें पुड़ा फिटिंग होके आया है, वो एक अच्छी बात है, बिकॉज मैं होई सोच के है, मतलब सब यह सब निकाला बार, मेरा लगा कि मुझे खुच से एसेंबल करना पड़ेगा, प्लेट सेंड और, जबर दस्त है यार, एक नमबर है, टॉप रैक, मतलब पाउडर कोटीं है, इसमें पूरा, और यहां पे दो जो अप्शन है, अगर आप फूचर में, बैक रेस्ट आपको चाहिए रहेगा, तो यह पर्चेस नहीं किया, अब देखते हैं, बिकोस टॉप बोक्स में कैसा है, आप बैक रेस्ट की तरह भी टॉप बोक्स को यूज कर सकते हो, सौरी कुता अगर बाग से बोकरा होगा तो, बट कोटिंग काफी अच्छा है, और यहां पर वाशर भी दिया गया है, वाइब अपर्ट फर्म धाट, कॉलिटी वाइज अगर मैं बोलने जाओंगा तो जबरदस्त है, उसके अलावा और एक जो चीज है, जो आया है इनके साथ, यह है लॉकेट, सो बेसिकली आप जबी भी नट बोल्ट खोलते हो गाड़ी का भी, मैं जो खोलने वाला हूँ पीछे गा लगाना चाहिए तो कैसे एकदम परफेक्टली बैटेगा, लूज हो के मदब वाइबरेशन के बज़े से अनबोल नहीं होगा, उसके लिए यह उन्होंने दिया गया है, ट्रेड लॉकर, यह भी उसकरेंगे, तो चलो फटक से चलते भार और गाड़ी में यह चीज फिट क दोनट, यह निकलना पड़ेगा अपने को, जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं मोबाइल में अच्छली देख रहा हूँ, फर्स टाम अच्छली में चेस्ट मांट किया है इसके लिए, तो यहाँ लेट गेट स्टाटेड, यहाँ का दोनों का नट, निकलो, बारा न सो हाडली मेरे ख्याल से गाइस, पाच मिनिट का काम है यह, ज्यादा टाइम ने लगेगा इसको, इतना, क्या बोलता है, डी आइवाई लेवल है ना, एकदम एजी लेवल है इसका, इतना कुछ मगजमारी है ही ने पहली बात तो, हम यहाँ से खोल सकते हैं लोगें तो वहाँ पे प्रॉब्लम क्या है? वहाँ साड़ी गार्ड है ना तो वहाँ से स्पैनर अपन डालने सकते हैं तो इसके लिए जरा प्रॉब्लम हो रहा है, बट ठीक है, स्मार्ट़ी जरा वर्क करेंगे तो हो जाएगा, जाधा महनत कर कि ज़रूरत नहीं है और एक चीज में बोलना चाहूंगा बारिश के वक्त आना यार गाड़ी निकाला करो ने तो आना जाम होने का जाधा चांसस होता है कि ऐसे इंटर्सेट्टर में क्रोम जाधा आना बॉस तो क्रोम के बज़े से लफडा होता है अगर आपने ज़्यादा मुवमेंट नहीं रखा गाड़ी का तो रस्टिंग होने का ज़्यादा चांसस रहता है क्रोम का वही प्रॉब्लेम रहता है ओके सो यह ग्रैब रेल है अपना स्टॉक ग्रैब रेल वह सारी गाड़ वहाँ पर गिर गया है तो यह लगाने की बारी आ चुकी है तो सिंपल है सिप स्लाइड करो अंदर और फिट करो बास सो जैसा मैंने बताया आपको लगाने से पहले अपने को नट में यह लगाना पड़ेगा उसके बाद हमें नट को फिट करना है तो पहला वह कर लेते हैं थोड़ा सा इसा ट्रेडिंग पे लगाओ हाथ से जितना हो सकता है दोस्तों उतना गुमा लो आप तो स्कुरू लो यह जो स्कुरू है यह भी यहां पर फिट करता हो सो एनिवेज पहले क्या करते हैं यहां का फिटिंग कर लेते हैं ओके जितना हो सके उतना ही टॉर्क वापरो एक तम भी ज्यादा यह मत करो नहीं तो ट्रेड़ स्लिप होने का ज्यादा जांसर से डबल चेक कर लेता हूं एक पर वापस में यह प्रॉपर फिट हुआ ओके डन इसको अंदर रखो बारा नमबर का पाना बारा नमबर अ के अ कर दो के अ कर दो के पर्फेक्ट सो गाइज दिस इस हाओ माँ पाइट लोक्स सो गाइज काम बड़ा रेंदो या छोटा रेंदो हालत करब हो जाती है खास करके हुमिडिटी और बारिश रहेगा ना तो जादा हालत करब होती है तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने कैसा फिटिंग की है पीछे का जो ग्रैब रेल है उसे भी निकालना पड़ेगा के वेबसाइट में जा सकते हो और देख सकते हो कि आपके वेहिकल के लिए इन लोगोंने प्रोड़क्ट बनाया है या नहीं और उसके अलावा अगर आपको इसका ओनलाइन परचेस करना है तो उनके वेबसाइट से आप परचेस कर सकते हो एक चीज में आपको बोलना चाहूंगा कि इन लोग जो dispatch का जो date रहता है इनका काफी लंबा रहता है अगर urgency में आपको मंगता रहेगा कोई भी product और आप online purchase करने को देख रहे हो तो आपको given time में आ नहीं सकता because इन लोग straight forward सामने से बोलते हैं कि 5-6 days लगेगा dispatch करने के लिए जबकि courier जो है वो फटक से पोच गया था almost 2-3 दिन में पोच गया था because दिल्ली से यहाँ पर लाना है तो यार थोड़ा तो time लगेगा बट dispatch करना वो main बात है मैंने last week में order place किया था I think so on Thursday I place the order और Thursday, Friday, Saturday, Sunday तो होता नहीं है उन लोग ने लिका हुआ है and I think लब ये week में Wednesday के दिन में product dispatch हुआ और आज तो क्या है Saturday तो Saturday पोच भी गया product एक ही मैं वही suggestion देना चाहता हूँ अगर आपको urgent basis पे जीए तो आप उनके website में देखे नियर्बाइ उनके official partners को ने जो लोग उनके products रखते अगर आपके nearby रहेंगे तो आप जाके purchase कर सकते हो और else आपको online ही जाना पड़ेगा और दूसरा कोई option नहीं है तो ये चीज में आपको mention करना था उसके अलावा product का जो pricing है वो सब website में आप देख सकते हो आपके requirement के इसाब से so anyways guys आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो definitely like करो शेयर करो आपको देश्तों के साथ जिनके वास interceptor है और comment करो अगर आपके वास कोई queries है या फिर कुछ आपको लग रहा है कि ये सही है ये गलत है कुछ भी रहेगा तो आप comment section में comment कर सकते हो अगर आप नए हो इस चैनल में तो subscribe करो बिकास अभी motor vlogs भी बहुत ही जल्द आने वाले अपना camera का तो पुरा रेड़ी है गोप्रो अल्मोस्ट रेड़ी हो चुका है तो गोप्रो से ही actually मैं भारका footage shoot किया थोड़ा बहुत गड़बड हो गया रहेगा तो संबाल लेना because कैसा है कि पहली बार मैं chest mount किया था तो उसी सबसे मतलब मैं कर रहा था vlog और क्या mic भी कुछ लगाया नहीं था internal mic जो है गोप्रो का उससे ही काम चला लिया so yeah guys thank you for being part of this vlog see you soon on the next video till then stay safe bye